नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो रीट के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। रीट का स्टूडेंट्स चाहे वो Reet Level 1 से हुआ एग्ज़ाम दी है या रीट लेवल सेकंड से एग्ज़ाम दिया, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। साथियों, आज की वीडियो में मैं आपको कोई कट ऑफ नहीं बना बताने वाला हूँ। आज की वीडियो को देख करके आप खुद अनुमान लगा सकते हो कि कौन से विषय की कट ऑफ कितनी रह सकती है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं मेरे चैनल के द्वारा जो पोल डाला गया था उस पोल को यानी कि आपके सामने पेश कर रहा हूं और आप आंकलन कर सकते हो कि कौन से सब्जेक्ट की कितनी कट ऑफ रह सकती है। तो आज की वीडियो में जो आपका जो पोल मिलेगा वो इंग्लिश का मिलेगा, एसएसटी का मिलेगा, Hindi का मिलेगा और Reet Level 1 के स्टूडेंट्स के लिए मिलेगा। तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर अपना आकलन बताइए कि अब की बार कौन सी कैटेगरी की कितनी कट ऑफ रह सकती है और आपके रीट में कितने नंबर बन रहे हैं। तो देखिए, वीडियो को आगे अपन बढ़ाते हैं। आपके सामने सबसे पहले जो पोल है जो मैं मेरे चैनल के द्वारा यानी कि पर्सनली मेरे चैनल द्वारा लिया गया था, दो दिन पहले मैंने ये पोल क्रिएट किया था और दो दिन के अंदर लगभग जो वोट दिए हैं वो सोलह सौ से ज़्यादा वोट आए हैं। तो सोलह सौ से जो ज़्यादा यानी कि वोट आए हैं वो इसको आप देख करके आकलन लगा सकते हो। कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि आपके अनुसार कितनी इंग्लिश की कट ऑफ रह सकती है। मैंने इसमें चार ऑप्शन डाले थे, एक पिचासी से नब्बे परसेंट के मध्य, जो कि बावन स्टूडेंट्स यानी इसके अंदर आते हैं। बावन स्टूडेंट का मतलब यह है कि सोलह सौ में से ये मान के चलिए आठ सौ बत्तीस स्टूडेंट के पिचासी से नब्बे के मध्य आ रहे हैं। मैं आपको कोई कट ऑफ नहीं बताऊंगा, आप खुद बताइए आपका मन क्या कहता है कि अब की बार कितनी जाने वाली है। तो आठ सौ बत्तीस स्टूडेंट्स ने पिचासी से नब्बे के मध्य बताया है। उसके बाद नब्बे से पचानवे के मध्य बात करें तो उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट का मतलब ये है कि इन सोलह सौ में से तीन सौ चार जो स्टूडेंट्स हैं उनके क्या बन रहे हैं, नब्बे से पचानवे नंबर बन रहे हैं। अब बात करें पिचानवे से सौ के मध्य तो तेरह परसेंट का आंकड़ा है और तेरह परसेंट का मतलब यह है कि दो सौ आठ स्टूडेंट सोलह सौ में से उनके क्या बन रहे हैं, पिचानवे से सौ बन रहे हैं। अब लास्ट फाइनल जो देखें सोलह सौ से अधिक, सौ से अधिक सोलह परसेंट का यानी कि आंकड़ा है। सोलह सौ से अधिक का मतलब एक सौ एक से लेकर के आगे तक जितने भी यानी कि स्टूडेंट्स यानी कि जो पर्सन सही हो रहे हैं, डेढ़ सौ तक पर्सन थे, जो भी पर्सन सही हो रहे हैं उनके अंदर सारे आ गए हैं। तो सौ से अधिक में जो है वो सोलह परसेंट है और सोलह परसेंट का मतलब यह है कि सोलह सौ में से दो सौ छप्पन स्टूडेंट्स के कितने नंबर है, दो सौ छप्पन, सोलह सौ में से दो सौ छप्पन बहुत ही कम यानी कि संख्या है जिनके दो सौ छप्पन के यानी कि सौ से अधिक आ रहे हैं। तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने इंग्लिश के नंबर और आपके अनुसार इंग्लिश की क्या कट ऑफ रह सकती है ये आप ज़रूर बताइएगा। ये पोल यानी कि फेक नहीं हो सकता, ये आप ही लोगों के द्वारा वोट किया गया है। अगर आपने वोट सही दिया है तो आपके सामने है आपका, आपकी कट ऑफ। अगर आपने गलती की है या गलत आपने यानी कि उत्तर दिया है तो आप खुद यानी कि अनुमान लगा सकते हो। तो ये रहा इंग्लिश का। अब आगे बढ़ते हैं, रीट लेवल फर्स्ट के अंदर आपके कितने परसेंट सही हो रहे हैं, ये मैंने पोल लिया था और 523 स्टूडेंट्स ने इसमें जवाब दिया है, जिनमें अगर बात करें पिचासी से नब्बे के मध्य जो नंबर बन रहे हैं वो छियालीस परसेंट के बन रहे हैं, बहुत बड़ी संख्या है 523 में से। और नब्बे से पचानवे के मध्य सत्रह परसेंट है और पचानवे से सौ के मध्य जो है वो सत्रह परसेंट स्टूडेंट्स के हैं। और सौ से अधिक जो नंबर बन रहे हैं वो कितने परसेंट स्टूडेंट के बन रहे हैं, बीस परसेंट के यानी स्टूडेंट के बन रहे हैं। तो आप का मन क्या कहता है कि रीट लेवल फर्स्ट की कट ऑफ कितनी जाने वाली है, आपके रीट लेवल फर्स्ट में कितने नंबर आ रहे हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। और अगर आपका किसी तरह का सुझाव है वो भी आमंत्रित है, वो भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से अपन ने रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की कट ऑफ नहीं बताई है, लेकिन आपका जो पोल था आप ही के द्वारा वोट किए गए हैं, वो पोल रखा सोलह सौ वोट का और रीट लेवल फर्स्ट का पाँच सौ तेईस वोट का पोल आपके सामने। अब अगला देखिए एसएसटी का, सामाजिक विज्ञान में आपके कितने परसेंट सही हो रहे हैं। इसके अंदर जो टोटल वोट मिले हैं वो सात सौ बासठ वोट मिले हैं। सात सौ बासठ अब बढ़ गए होंगे, सात सौ बासठ यानी सुबह मैंने स्क्रीनशॉट लिया था उस समय सात सौ बासठ थे। तो सात सौ बासठ में से आप देख सकते हो मैंने इसमें चार पांच आंकड़े लिए थे। अस्सी से नब्बे के मध्य जो बन रहे हैं वो उनतीस परसेंट स्टूडेंट के बन रहे हैं। नब्बे से पचानवे के मध्य जो बन रहे हैं वो अट्ठारह परसेंट के मध्य बन रहे हैं। पचानवे से सौ के मध्य जो बन रहे हैं उन्नीस परसेंट यानी कैंडिडेट्स के बन रहे हैं। सौ से अधिक देखिए इक्कीस परसेंट कैंडिडेट, और अस्सी से जो कम नंबर वाले हैं, कम यानी कि परसेंट जिनके सही हो रहे हैं वो कितने हैं, तेरह परसेंट है। तो आप सात सौ बासठ में से आप आकलन कर सकते हो, ये आप ही बता सकते हो कि फेक है या कैसे है, क्योंकि वोट आपके द्वारा दिया गया है। और ये मेरे यानी कि जो चैनल है Sajid Sir Badet, उसके ऊपर मैंने पोल क्रिएट किया था। तो आपने अपने हिसाब से यानी कि आपके जो नंबर बने, उम्मीद करता हूँ आपने सही नंबर यानी कि दिया है, फिर भी यानी कि आप देख सकते हो। तो मैं कुछ भी नहीं बताने वाला हूँ कितनी कट ऑफ जाएगी, लेकिन आप पोल के अनुसार खुद आप ज़रूर बताइएगा। आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके सामाजिक विज्ञान में कितने परसेंट सही हो रहे हैं और आपका आकलन क्या कहता है कि अब की बार कौन सी कैटेगरी की कितनी मेरिट जाने वाली है। तो ये रहा सामाजिक विज्ञान जो कि सात सौ बासठ का था। अब देखिए Hindi, अब Hindi का भी मैंने लिया था, Reet Level 2 में Hindi में आपके कितने परसेंट सही हो रहे हैं। तो Hindi की अगर बात करें साथियों, मैंने ये जो ऑप्शन डाले थे 633 यानी कि कैंडिडेट्स ने, Hindi के कैंडिडेट्स ने वोट किया है। आप देख सकते हो 633 में से 90 से 95 के मध्य, 90 से 95 के जो मध्य जो सही हो रहे हैं पर्सन, वो 21% लोगों के हैं। 95 से 100 के मध्य जो सही हो रहे हैं वो कितने परसेंट लोगों के मध्य है, यानी कि 12%। 95 से 100 देख लीजिए आप 12%। और उसके बाद अगर बात करें 100 से 105, 100 से 105 के मध्य कितने परसेंट हो गए, 100 से 105 के मध्य 21% कैंडिडेट्स हो गए। और उसके बाद अगर बात करें 105 से ज़्यादा जो कैंडिडेट्स हैं Hindi में, जिनके यानी 105 से ज़्यादा परसेंट सही हो रहे हैं, वो 46% है। टोटल जो वोट दिए हैं वो 633 यानी कि दिया है। तो साथियों, मैंने ये जो पोल था जो मेरे चैनल पे लिया मैंने, वो आपके सामने रखा, आप ही के द्वारा वोट किया गया है। मैं आज की वीडियो में कोई कट ऑफ नहीं बताने वाला हूँ, आप खुद आकलन कीजिए, खुद मेरे को बताइए कि आपका मन क्या कहता है, कौन से सब्जेक्ट में आपके कितने नंबर बन रहे हैं और कितने परसेंट आपके सही हो रहे हैं। ये जो सबसे बड़ा यानी कि जो वोट वाला यानी कि जो पोल था वो इंग्लिश लेवल सेकंड का था। इसमें साफ-साफ आपको दिख रहा है 1600 वोट से ज़्यादा कैंडिडेट्स ने यानी इस पोल में यानी कि भाग लिया और अभी भी ये पोल चल रहा है। आप वोट कर सकते हो, मेरे चैनल पे है Sajid Sir Badet। तो उम्मीद है आप मेरे को ज़रूर बताओगे। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you very much.